हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है और आपके काम की है, वो सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि यूपी lekhpal का जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया गया है और इसी क्रम में हम बात करने वाले हैं चक्षु पब्लिकेशन की यूपी lekhpal की बेस्ट बुक के बारे में। आप इस बुक को देख सकते हो, इसमें ग्यारह से ज्यादा जो है प्रीवियस ईयर के प्रश्न है, साथ ही साथ दो सॉल्व पेपर भी आपको मिल जाते हैं। ये जो बुक है पूरी तरीके से जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है डिजाइन किया गया है, तो बेस्ट बुक है। ये बुक जो है आपको चक्षु पब्लिकेशन की आपको जो है दुकानों पर भी मिल जाएगी, जो भी बुक स्टोर है। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, आप उस लिंक पर भी क्लिक करके ऑर्डर कर सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप कॉल करके भी इस बुक को जो है मंगा सकते हो। अगर बता दूं तो इसके अलावा भी दो बुक और आती हैं। एक आपको Rajasav Lekhpal की जो है पच्चीस प्रैक्टिस सेट पेपर मिल जाएंगे, दो सॉल्व पेपर मिल जाएंगे और साथ ही साथ इसकी एक जो है काफी यानी कि कंप्लीट गाइड जिसको आप बोल सकते हो, संपूर्ण पाठ्य पुस्तक की पुस्तक आपको मिल जाएगी। तो टोटल ये तीन बुक है, इन तीनों बुक को आप ले सकते हो। और आप जो है सबसे पहले तो हम बात करेंगे B.ED छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी के बारे में। आप सभी लोग आए दिन न्यूज़पेपर के माध्यम से देख रहे थे कि भर्ती जल्द आएगी, जल्द आएगी, जल्द आएगी, लेकिन इसकी कोई तिथि जो है निर्धारित नहीं थी। वहीं पर टीजीटी और पीजीटी का विज्ञापन जो है जून माह में जो है निकालने की बात यहां पर की गई है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा बोर्ड अध्यक्ष से मिले प्रतियोगी छात्र मिला आश्वासन। कल जो है इनकी जो है मीटिंग भी थी यहाँ पर अध्यक्ष जी से और मैंने इसके बारे में इंफॉर्मेशन भी आपको दी थी। यहाँ पर क्या अपडेट निकल कर आई है आप देख लीजिए। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से टीजीटी पीजीटी की नई भर्ती का विज्ञापन जून महीने में आएगा। मंगलवार को प्रतियोगी मोर्चा के प्रतिनिधिमंडल को चयन बोर्ड के अध्यक्ष ने यह आश्वासन दिया है। प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान के नेतृत्व में सात सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल ने चयन बोर्ड के अध्यक्ष वीरेश कुमार से मुलाकात की। प्रतिनिधिमंडल ने मांग रखी कि टीजीटी पीजीटी में अधिकतम पदों पर भर्ती निकाली जाए, साथ ही विभिन्न भर्तियों में बचे हुए चयनितों का जल्द से जल्द समायोजित किया जाए। प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान का दावा है कि चयन बोर्ड अध्यक्ष ने आश्वासन दिया है कि नया विज्ञापन जून माह में आ जाएगा। अधियाचन में जो सीटें बढ़ेंगी उनको इसी विज्ञापन में समाहित किया जाएगा। संस्कृत विद्यालयों में सहायक अध्यापक एवं प्रधानाध्यापक की भर्ती को लेकर प्रस्ताव शासन में भेज दिया गया है, इसका अनुमोदन मिलते ही भर्ती शुरू की जाएगी। तो यहां पर आप देख सकते हैं बहुत बड़ी अपडेट जो यहाँ पर निकल कर आ रही है। साथ ही साथ उन छात्रों के लिए जिन्होंने B.ED किया है, B.ED वाले छात्र जो है टीजीटी के लिए आवेदन करेंगे, वहीं जो भी छात्र पोस्ट ग्रेजुएट हैं वो सभी लोग जो है पीजीटी में जो है आवेदन करेंगे। बड़ी भर्ती जो है आने जा रही है, ठीक है। तकरीबन उम्मीद है कि सात हजार आठ हजार भर्ती होगी अगर पद नहीं बढ़ते। अगर पद बढ़ जाते हैं तो और ज्यादा जो है भर्ती यहां पर हो सकती है। जैसे ही इसकी विज्ञापन आएगी, इसकी जो भी विज्ञापन सूचना होगी वो सब कुछ आपको चैनल के माध्यम से बता, बता दिया जाएगा। बस आपको इंफॉर्मेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। यहीं पर आगे लिखा है कि कंप्यूटर शिक्षकों की भर्ती पर अध्यक्ष ने बताया कि अभी तक एक भी अधियाचन नहीं मिला है, अधियाचन मिलते ही भर्ती शुरू की जाएगी। साथ ही विज्ञापन दो हज़ार सोलह में विज्ञापन दो हज़ार इक्कीस की प्रतीक्षा सूची में चयनित अभ्यर्थियों को निर्देश मिलने पर चयन बोर्ड द्वारा काउंसलिंग के तहत नियुक्ति देने पर विचार किया जा सकता है। प्रतिनिधिमंडल में कृपा शंकर निरंकारी, उदय यादव, राजेश कुमार, रमेश यानी आदि लोग जो है वहां पर मौजूद थे, ठीक है। वहीं पर हम बात करते हैं नौ पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर की नई भर्ती के लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को सैंतीस पदों के असिस्टेंट प्रोफेसर के 917 पदों का अधियाचन मिला है। आयोग ने एजेंसी चयन के लिए विज्ञापन जारी कर दिया है। जुलाई में भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू किए जाने की तैयारी है। यानी कि 917 पदों पर जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती, यानी हम प्रवक्ता की भर्ती कह दें, ये जो है यहाँ पर निकलने वाली है और इसकी जो आवेदन प्रक्रिया है वो जुलाई में हो जो है आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको अपडेट अच्छी लग रही है, न्यूज अच्छी लग रही है तो प्लीज यार लाइक कर दीजिए आप वीडियो को और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिए। आगे बढ़ते हैं, इसमें लिखा है कि उच्च शिक्षा निदेशालय ने आयोग को 917 पदों का अधियाचन भेजा है। अधियाचन मिलने के बाद आयोग ने एजेंसी चयन के लिए विज्ञापन जारी कर 31 मई तक आवेदन मांगे हैं। एजेंसी के माध्यम से ही ऑनलाइन आवेदन पत्र लिए जाएंगे और परीक्षा कराई जाएगी। एजेंसी चयन के बाद ऑनलाइन आवेदन की तैयारियों को लेकर एक माह का समय लगेगा। इस दौरान आयोग में विज्ञापन संख्या 50 के तहत सैंतालीस विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के 2001 पदों पर भर्ती की प्रक्रिया चल रही है। कई विषयों के अंतिम चयन परिणाम जारी किए जा चुके हैं और चयनितों को नियुक्ति भी मिल चुकी है। यह भर्ती जुलाई में पूरी हो जाएगी। इस बीच आयोग ने 917 पदों का अधियाचन मिलने के बाद नई भर्ती की तैयारी भी शुरू कर दी है। आयोग की सचिव वंदना त्रिपाठी का कहना है कि अधियाचन मिल चुका है, जून में एजेंसी का चयन कर लिया जाएगा और जुलाई में ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू करे जाने की तैयारी है। तो ये बहुत बड़ी खबर है ये छात्रों के लिए जो असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं। जुलाई में आपका आवेदन जो है आ जाएगा और निश्चित है, और जून में आपके tgt pgt का विज्ञापन आ जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। यही अपडेट, सेम अपडेट जो है आपके हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में भी आया है, तो इसको पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगली अपडेट है apo bharti के लेकर के। एपीओ के एक पद पर चौदह दावेदार, सहायक अभियोजन अधिकारी भर्ती 2022 में इस बार स्पर्धा काफी कठिन होने जा रही है। एपीओ के एक पद पर चौदह आवेदार जो है दावेदार हैं। इससे पूर्व चार साल पहले वह 2017 में एपीओ के 17 पदों पर भर्ती हुई थी। एपीओ भर्ती 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। आवेदन 21 अप्रैल से 21 मई तक लिए गए थे। एपीओ के 44 पदों पर भर्ती के लिए कुल चौंसठ हजार तीन सौ नब्बे अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। एपीओ की प्रारंभिक परीक्षा 10 जुलाई को प्रयागराज और लखनऊ के विभिन्न केंद्रों पर प्रस्तावित है। एपीओ के पदों पर भर्ती के लिए एलएलबी करने वाले 21 से 40 वर्ष आयु वर्ग के अभ्यर्थियों से आवेदन मांगे गए थे। आयोग ने इससे पूर्व एपीओ के 17 पदों पर भर्ती के लिए 2018 में विज्ञापन जारी किया था। तो आप यहां पर देख सकते हैं, इसके पहले 17 पदों पर भर्ती हुई थी, इस बार जो है 44 पदों पर भर्ती हुआ है, लेकिन इस बार चौंसठ हजार तीन सौ नब्बे फॉर्म आए, यानी कि एक पदों पर चौदह सौ तिरसठ जो है दावेदार यहां पर मौजूद हैं। तो काफी कठिन जो है यहां पर कंपटीशन होने वाला है। सभी लोग ध्यान से पढ़िए, जुलाई में आपका पेपर भी होने वाला है। चलिए वहीं पर आ जाते हैं यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर के। तो यूपी ट्रिपल एस सी की आज जो एक बड़ी सुनवाई होने वाली है। दिव्यांग छात्रों ने जो एक केस किया था, इनकी सुनवाई 23 मई को जो है किसी कारण नहीं हो पाई थी, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी के अधिवक्ता जो है उस दिन नहीं आ पाए थे।
आज जो है 25 तारीख है, इसकी सुनवाई होने वाली है। आज भी सुनवाई इनकी होगी। कल जो है 26 तारीख को कॉमन कट ऑफ पर जो है सुनवाई होगी, क्योंकि कॉमन कट ऑफ को लेकर के डेट लगा दी गई है। कल कॉमन कट ऑफ की बहुत महत्वपूर्ण सुनवाई होने वाली है और आज 25 मई को दिव्यांग छात्रों के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण सुनवाई है। इस सुनवाई में क्या होगा, क्या अपडेट आएगी, वो सब हम आपको चैनल के माध्यम से बताएंगे। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, ठीक है। तो कोर्ट नंबर 6 में जो है यहाँ पर लिस्ट है, सीरियल नंबर 305 है, फ्रेश केस के जैसे इसको सुना जाएगा। और आज जो है एक बड़ा फैसला भी आ सकता है, क्योंकि 19 जून को पेपर है तो ज्यादा लंबा केस जो है खींचेगा नहीं, ये भी निश्चित ही है। चलिए आते हैं अगली अपडेट की तरफ। एसएससी परीक्षा में उनतालीस दशमलव पांच तीन प्रतिशत हुए शामिल। कर्मचारी चयन आयोग की कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल परीक्षा 2021 टीयर 1 मंगलवार से यूपी और बिहार के 17 जिलों में 86 केंद्रों पर शुरू हो गई है। कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा में पहले दिन उनतालीस दशमलव पांच तीन फीसदी अभ्यर्थी उपस्थित रहे। पहले दिन की परीक्षा में कुल इक्यासी हजार दो सौ उन्यासी अभ्यर्थी पंजीकृत रहे। इसमें से बत्तीस हजार एक सौ इकतीस अभ्यर्थी परीक्षा देने पहुंचे, यानी कि सिर्फ और सिर्फ उनतालीस प्रतिशत जो छात्र हैं उन्होंने ही परीक्षा दिया है। तकरीबन यहाँ पर इकसठ प्रतिशत छात्र ने परीक्षा ही नहीं दिया है। हालांकि इसमें फॉर्म जो है तिरसठ लाख के जो है, सॉरी हाँ छत्तीस लाख के आसपास इसमें जो है फॉर्म पड़ा है और केवल इस हिसाब से अगर पेपर देंगे तो छात्रों की संख्या कम हो जाएगी, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं परीक्षा जो है आपकी 24 मई से 10 जून तक प्रतिदिन तीन पालियों में सुबह 9 से 10, साढ़े बारह से डेढ़ और 4 से 5 बजे तक कराई जाएगी। प्रयागराज में इस परीक्षा के लिए BBS college of engineering and technology Gaddepur Phaphamau, तो यहाँ पर सेंटर के बारे में जो है बता दिया गया है। तो कहने का मतलब यही है कि इसमें जो है संख्या यहाँ पर कम हो गई है, ठीक है। चलिए वहीं बढ़ते हैं एक और बड़ी अपडेट के बारे में। चलिए एक बड़ी अपडेट आप यहां देख लीजिए, यूपीएसआई परीक्षा की सीबीआई जांच की मांग। युवा मंच ने यूपीएसआई परीक्षा 2021 में हुई धांधली की सीबीआई से जांच कराने की मांग की है। सीएम को पत्र लिखकर संगठन ने कहा कि धांधली में लिप्त अफसरों और नकल माफिया पर सख्त कार्रवाई की जाए। युवा मंच के अध्यक्ष अनिल कुमार सिंह ने कहा कि संगठन परीक्षा संपन्न होने के बाद से ही धांधली के मुद्दे को उठाता रहा है। पत्थर गिरजाघर पर चले रोजगार आंदोलन से लेकर लखनऊ में इको गार्डन में आयोजित युवा मंच पंचायत में भी इसे प्रमुख मुद्दा बनाया गया। मुख्यमंत्री को पत्र भेजकर निष्पक्ष जांच कराने की अपील की गई, लेकिन शासन ने न सिर्फ इसे नजरअंदाज किया बल्कि शांतिपूर्ण ढंग से आवाज उठाने वाले युवाओं पर ही मुकदमे दर्ज किए गए। तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि जो यूपीएसआई में धांधली हुई है और उस पर जो है सीबीआई जांच रखी जाए। जब छात्रों ने इस पर सीबीआई जांच या इस भर्ती को निरस्त करने की मांग की तो उल्टा छात्रों पर ही जो है मुकदमा दर्ज करा दिया गया है, जो कि बिल्कुल ही गलत बात है। तो यहां पर जो है मांग की गई कि इस पर सीबीआई जांच किया जाए, क्योंकि आप लोग भी देख रहे हैं आए दिन यहां पर छात्र गिरफ्तार हो रहे हैं और कहीं ना कहीं बहुत लंबी जो है इसमें धांधली भी हुई है। तो फिलहाल आज के लिए इतनी अपडेट थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है और आपको सुबह सारी अपडेट समय से मिल जाती है तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।